नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
पारा शिक्षक फिर करेंगे आंदोलन, मुख्यमंत्री का करेंगे घेराव। पारा शिक्षक फिर से आंदोलन के मूड में है। राज्य भर के पारा शिक्षक हेमंत सोरेन सरकार की वादा खिलाफी से नाराज हैं। पारा शिक्षकों का मानना है कि पिछले साल शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने उनसे जो वादा किया था, सरकार ने आज तक उसे पूरा नहीं किया। ऐसे में पारा शिक्षकों ने एक बार फिर से सड़क पर उतरने का फैसला किया है। बता दें, Jharkhand के पारा शिक्षक 17 जून को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के आवास का घेराव करेंगे। अब तक वेतनमान नहीं देने, ईपीएफ लागू नहीं करने, अनुकंपा पर नियुक्ति नहीं किए जाने, सी टेट को जे टेट के समान मान्यता नहीं दिए जाने और अप्रशिक्षितों को प्रशिक्षित नहीं किए जाने के विरोध में यह घेराव किया जाएगा। एकीकृत सहायक अध्यापक संघर्ष मोर्चा ने रविवार को मोराबादी में बैठक कर आंदोलन की रणनीति तैयार की है। बैठक में यह निर्णय लिया गया है कि 31 मई तक सभी जिला कमेटी संगठन सशक्तिकरण और मुख्यमंत्री आवास घेराव कार्यक्रम पर चर्चा करेगी। इसके बाद 4 जून को राज्य के सभी मंत्रियों से मिलकर मांग पत्र सौंपा जाएगा और उन्हें भी मुख्यमंत्री आवास घेराव में शामिल होने के लिए आमंत्रण दिया जाएगा। इसके बाद 17 जून को मुख्यमंत्री सह प्रभारी शिक्षा मंत्री के आवास का घेराव किया जाएगा। मौसम विज्ञान केंद्र Ranchi के वरीय वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि आने वाले पाँच दिनों तक गर्मी से राहत मिल सकती है। इन पाँच दिनों में हल्के से मध्य दर्जे की बारिश हो सकती है। इससे तापमान में थोड़ी गिरावट हो सकती है। रविवार को डाल्टनगंज सबसे गर्म जिला रहा। यहाँ राज्य का सबसे अधिक तापमान 43 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। वहीं सबसे कम तापमान चाईबासा का 24.6 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। बता दें, राजधानी Ranchi की बात करें तो रविवार को अधिकतम उनचालीस पॉइंट दो डिग्री जबकि न्यूनतम छब्बीस पॉइंट एक डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। मौसम विज्ञान केंद्र Ranchi के मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद कहते हैं कि केरल में मानसून देरी से पहुंचने के कारण Jharkhand में भी देरी से पहुंचेगा। अस्सी उत्कृष्ट स्कूलों में नियुक्त होंगे प्रबंधक। राज्य सरकार की महत्वाकांक्षी योजना के तहत विकसित किए गए अस्सी उत्कृष्ट स्कूलों में प्रबंधक नियुक्त किए जाएंगे। प्रत्येक स्कूल में एक एक प्रबंधक की नियुक्ति होगी। इनका मुख्य काम स्कूलों में आधारभूत संरचना को बनाए रखना, बच्चों की सुरक्षा, साफ सफाई सुनिश्चित कराना और प्राचार्य को अकादमिक सहयोग प्रदान करना होगा। पहली बार किसी सरकारी स्कूल में प्रबंधक की नियुक्ति होगी। बता दें, प्रबंधक के पदों पर सीबीएसई या आईसीएसई से संबद्ध स्कूलों, नवोदय विद्यालय, केंद्रीय विद्यालय से सेवानिवृत्त हो चुके प्राचार्य की नियुक्ति अनुबंध पर होगी। सीबीएसई से संबद्धता प्राप्त स्कूलों के सेवानिवृत्त प्राचार्यों को नियुक्ति में प्राथमिकता दी जाएगी। इसके लिए अधिकतम आयु सीमा बासठ वर्ष निर्धारित की गई है। बता दें, नियुक्त प्रबंधकों को प्रति माह साठ हजार रुपये मानदेय दिया जाएगा। Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद ने प्रबंधक के पदों पर नियुक्ति के लिए 25 मई तक आवेदन आमंत्रित किए हैं।
बिजली संकट को लेकर सांसद संजय सेठ की कैंडल लाइट पीसी। Jharkhand में भीषण गर्मी के साथ ही पावर कट और पानी संकट गहराने लगा है। लिहाजा रविवार को Ranchi के लोकसभा सांसद संजय सेठ ने प्रतीक स्वरूप कैंडल की लाइट में संवाददाता सम्मेलन कर बिजली और पानी के मुद्दे पर Hemant सरकार को घेरा। भाजपा सांसद दीपक प्रकाश ने संवाददाता सम्मेलन कर राजधानी Ranchi और पूरे लोकसभा क्षेत्र में बिजली पानी की आपूर्ति पर चिंता जताते हुए Hemant सोरेन सरकार पर हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि एक ओर राजधानी Ranchi सहित राज्य भर में बिजली और पानी के लिए हाहाकार मचा है, वहीं दूसरी ओर वर्तमान सरकार चीर निद्रा में सोई हुई है। बता दें, भाजपा सांसद ने कहा है कि ऐसा लगता है कि वर्तमान Hemant सरकार को जन सरोकार के मुद्दों से कोई मतलब नहीं है। सांसद संजय सेठ ने कहा है कि ऐसी सरकार जिन्हें जनता के मुद्दों की परवाह नहीं, उन्हें सत्ता में बने रहने का कोई हक नहीं है। 2000 के नोट से डूबे देशवासियों का 20,000 करोड़ जेएमएम। 2000 रुपए के नोट 30 सितंबर 2023 तक भारत में प्रचलन से बाहर हो जाएगा। आरबीआई के इस फैसले पर Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने तीखी प्रतिक्रिया दी है। Ranchi में पार्टी कार्यालय में केंद्रीय प्रवक्ता सुप्रियो भट्टाचार्य ने संवाददाता सम्मेलन किया। सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि 2000 का नोट छापना गलत फैसला था और अब इस नोट का वापस लेने के फैसला भी गलत है। उन्होंने इसकी तुलना आर्थिक आतंकवाद से की है। बता दें, Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने बैंकों में 30 सितंबर तक 2000 के नोट एक्सचेंज करने वाले व्यक्तियों के नाम सार्वजनिक करने की भी मांग की। सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि कर्नाटक में हार चुकी भाजपा अब राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और अन्य राज्यों में होने वाले चुनाव को ध्यान में रखकर 2000 के नोट वापस लेने का फैसला किया है। पार्टी प्रवक्ता ने इसे देश पर आर्थिक प्रहार बताया है। Ranchi लाया गया 25 लाख का इनामी नक्सली दिनेश गोप। उग्रवादी संगठन पीएलएफआई के सुप्रीमो दिनेश गोप को एनआईए के द्वारा गिरफ्तार करने के बाद कड़ी सुरक्षा व्यवस्था के बीच Ranchi ले लाया गया है। Ranchi एयरपोर्ट पर दिनेश गोप के पहुंचने से पहले ही पूरे एयरपोर्ट को पुलिस छावनी में तब्दील कर दिया गया था। बता दें, राष्ट्रीय जांच एजेंसी के अनुसार दिनेश गोप की दिल्ली से गिरफ्तारी हुई है। गिरफ्तारी के बाद रविवार को Jharkhand के प्रतिबंधित नक्सली संगठन People's Liberation Front of India के फरार सुप्रीमो दिनेश गोप को Ranchi लाया गया। Ranchi में एनआईए के साथ साथ Jharkhand एटीएस और Ranchi पुलिस की टीम उससे पूछताछ कर रही है। इससे पहले एनआईए ने एक प्रेस रिलीज जारी कर दिनेश गोप की गिरफ्तारी के संबंध में मीडिया को जानकारी दी है। संताल परगना में एनआरसी लागू करने की बीजेपी नेताओं की मांग पर बोले Cm Hemant, इन्हें अमन चैन बर्दाश्त नहीं। संताल परगना में एनआरसी लागू करने संबंधी भाजपा नेताओं के बयान पर मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कड़ी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा है कि भाजपा के नेताओं के पास अब कोई मुद्दा नहीं बचा है। ये सोशल मीडिया के माध्यम से ऐसा संदेश दे रहे हैं जिससे देश में भय का वातावरण बने। ये वैसे लोग और समूह हैं जो देश के अंदर अमन चैन और शांति बर्दाश्त नहीं कर सकते।
उन्होंने सवाल उठाया है कि आज मणिपुर में क्या हुआ, इससे पहले असम में क्या हुआ था, ये भी दिन देखना था और आगे आने वाला दिन भी दिखेगा। कौन घुसपैठ करा रहा है और कौन नहीं करा रहा है, ये विषय राज्य का नहीं है, यह केंद्र सरकार और गृह मंत्रालय का विषय है। देश की सीमा पर कौन लोग हैं, लेकिन सेना की क्या दुर्दशा है, ये पुलवामा से खुलासा ही हो रहा है। 2000 की नोटबंदी पर हेमंत सोरेन का केंद्र सरकार पर हमला। आरबीआई ने 2000 के नोट को वापस लेने का निर्णय लिया है। विपक्ष आरबीआई के इस निर्णय को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नोटबंदी के दावों से पीछे हटने के तौर पर देख जा रहा है। नोटबंदी की शुरुआत से ही विपक्ष नोटबंदी को लेकर लगातार हमलावर रहा है। अब आरबीआई के 2000 के नोट को वापस लेने के फैसले के बाद विपक्ष को एक बार फिर हमलावर हो गया। नोटबंदी पर पीएम मोदी को घेरने में झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन भी पीछे नहीं है। बता दें, आरबीआई के इस फैसले के बाद हेमंत सोरेन ने केंद्र सरकार पर जमकर निशाना साधा है। उन्होंने अपने बयान में कहा है कि ये केंद्र सरकार का राजनीतिक निर्णय है और इन्हें लगता है कि ऐसे निर्णयों से वो अपने राजनीतिक वजूद को बचा पाएंगे, मगर अब देश की जनता बहुत अच्छी तरह से चीज़ों को समझ रही है। मुझे लगता है कि जिस उम्मीद के साथ केंद्र की सरकार चुनी गई है वो सभी उम्मीदें चकनाचूर हो गई है। दुर्गा सोरेन की चौदहवीं पुण्यतिथि मनाई गई। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन रविवार को झारखंड आंदोलन के योद्धा एवं पूर्व विधायक दुर्गा सोरेन के चौदहवीं पुण्यतिथि पर रांची के नामकुम स्थित दुर्गा सोरेन स्मारक पहुंचे। वहां मुख्यमंत्री ने दुर्गा सोरेन की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर उन्हें भावभीनी श्रद्धांजलि दी। सीएम ने कहा है कि वर्षों से वीर शहीदों को हम सभी सम्मान देते रहे हैं। शहीदों के सम्मान के लिए हमारी सरकार राज्य के विभिन्न शहीद स्मारकों को भव्यता प्रदान करने का कार्य कर रही है। वंदे भारत एक्सप्रेस पर उड़ीसा में हुआ वज्रपात। भारत की सबसे अत्याधुनिक ट्रेन वंदे भारत एक्सप्रेस पर वज्रपात हो गया है। वंदे भारत पर वज्रपात उस वक्त हुआ जब यह ट्रेन एक नदी को पार कर रही थी। धन्यवाद।